हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बच्चों से बच्चों की बीमारियों से संबंधित बावन प्लस MCQ करने वाले हैं। ये फैक्ट जरूर याद रखिएगा कि हर क्वेश्चन के साथ साथ मैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट करा रही हूँ, उसको नोट डाउन करते जाइएगा क्योंकि ये सारे ही फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और बच्चों की बीमारियाँ से संबंधित क्वेश्चन इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि वो आंगनबाड़ी के लिए सबसे मेन टारगेट रहते हैं। आंगनबाड़ी में बच्चे आते हैं जीरो से छः वर्ष तक के, तो वहाँ पे बच्चों की बीमारियों की मेन जानकारी आपको होना चाहिए, इसलिए ये सिलेबस में ये टॉपिक रखा गया है। तो हर क्वेश्चन से संबंधित कुछ फैक्ट मैं बताती जाऊंगी, वो आंसर के साथ साथ उन फैक्ट को भी याद करते जाइएगा। ये हमारी ए सीरीज़ का पैंतालीसवां भाग है। इसके पहले मैं ए सीरीज़ के चवालीस वीडियो बना चुकी हूँ। टॉपिक वाइज ये MCQ या थ्योरी वाली सीरीज़ है, तो अगर नहीं देखे हो चवालीस वीडियो तो देख लीजिएगा। साथ में हमारा एक मॉडल प्रैक्टिस सेट भी चल रहा है, उसके भी उन्नीस सेट हो चुके हैं। इसके अलावा योजनाओं के भी लगभग सात भाग हो चुके हैं और एक ग्यारह हज़ार प्रश्नों का प्रश्न बैंक चल रहा है, उसके भी करीब आठ भाग हो चुके हैं। ये सारे की प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, देख लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, रोटा वायरस कितने वर्ष तक के बच्चों को ज़्यादातर अपना शिकार बनाता है? तो रोटा वायरस पाँच वर्ष तक के बच्चों को अपना शिकार बनाता है। गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल संक्रमण ये होता है, इसके कारण क्या होता है, पेट और आंत में सूजन आ जाती है। आपसे पूछेंगे कि खसरा रोग में क्या लक्षण दिखते हैं, तो याद रखिएगा इसके कारण क्या होता है, पेट और आंत में सूजन आ जाती है। इसके अलावा ये रोटा वायरस बच्चों में ज़्यादा दिखता है। इसमें क्या होता है, मेन क्या होते हैं, बच्चों को दस्त या लूज मोशन बच्चों में ये ज़्यादा होते हैं। इसके लिए रोटा वायरस के लिए वैक्सीन दी जाती है, जिसको हम रोटाटेक या रोटा रिक्स बोलते हैं। रोटा वायरस की दो वैक्सीन होती हैं, एक होती है रोटाटेक और एक होती है रोटा रिक्स। ये दो वैक्सीन होती है। जो रोटा रोटाटेक की जो वैक्सीन होती है, रोटाटेक की वैक्सीन की तीन खुराक दी जाती है, छः, दस और चौदह सप्ताह में। और जो रोटा रिक्स होती है, जो रोटा रिक्स होती है उसकी केवल छः और दस सप्ताह में दी जाती है। रोटा रिक्स की छः दस सप्ताह में दी जाती है और रोटाटेक की छः दस और चौदह सप्ताह में वैक्सीन दी जाती है। इन वैक्सीन को दो हज़ार नौ में डब्ल्यू एच ओ ने मान्यता भी दे दी है। कब दे दी है? दो हज़ार नौ में डब्ल्यू एच ओ ने मान्यता भी दे दी है। याद रखिएगा रोटा वायरस में। एक और क्वेश्चन ये फैल आता है कि रोटा वायरस का जो संक्रमण है किसके द्वारा फैलता है? तो ये मल द्वारा फैलता है। किसके द्वारा? मल द्वारा फैलता है।
इसके अलावा ये भी पूछा जाता है कि जो रोटा वायरस है वो कैस, किस मोड द्वारा दिया जाता है वैक्सीन उसकी, तो ओरली दिया जाता है और रोटा वायरस की पाँच बूंद दी जाती है। कितनी दी जाती है? पाँच बूंद दी जाती है। रोटा वायरस को छः सप्ताह से चौबीस सप्ताह तक दिया जा सकता है। 1980 में इसकी खोज हुई थी और इसकी वैक्सीन को उन्नीस सौ अंठानवे में लाइसेंस प्रदान किया था और 2009 में डब्ल्यू एच ओ ने इसको मान्यता दे दी थी। तो ये रोटा वायरस के बारे में सारे कुछ फैक्ट याद रखिएगा। छः, दस और चौदह सप्ताह में इसकी वैक्सीन दी जाती है, ये भी याद रखिएगा। ये रोटा वायरस बहुत महत्वपूर्ण है और बच्चों में होने वाली सबसे कॉमन बीमारी है जो पूरे एशिया, अफ्रीका, यूरोप में देखी जाती है। अगला क्वेश्चन है, निमोनिया जो होता है वो शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? देखो, निमोनिया एक ऐसी बीमारी है जो वायरस के द्वारा भी होता है, जो बैक्टीरिया के द्वारा भी होता है और जो फंगल, फंगस के कारण भी होता है। ये तीनों के कारण होता है। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा रोग है जो वायरस के द्वारा भी होता है, बैक्टीरियल, बैक्टीरिया मतलब जीवाणु के कारण भी होता है और फंगस के कारण भी होता है। तो ये कौन सा रोग है? निमोनिया ये रोग होता है। निमोनिया में क्या होता है कि इसके जो हमारे जो अंदर की जो एल्वियोली होती है, जिसको हम वायु कोश बोलते हैं, उनमें मवाद या कोई तरल पदार्थ भर जाता है, जिसके कारण सर्दी, खांसी, छींक होता है। जो बैक्टीरिया का जो निमोनिया होता है वो वायरल निमोनिया से ज़्यादा खतरनाक होता है। बैक्टीरियल जो निमोनिया होता है उस, उसका कारण होता है streptococcus, streptococcus pneumonia. Streptococcus pneumonia जो होता है वो बैक्टीरियल, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया जो होता है वो बैक्टीरियल निमोनिया का कारण बनता है। बैक्टीरिया का नाम होता है स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया और ये ज़्यादा खतरनाक होता है। बैक्टीरियल निमोनिया वायरल निमोनिया से ज़्यादा खतरनाक होता है। आमतौर पर दो प्रकार के निमोनिया होते हैं। एक तो होता है लोबार निमोनिया। एक निमोनिया कौन सा होता है? एक होता है लोबार निमोनिया और दूसरा निमोनिया होता है ब्रोंकियल निमोनिया। दूसरा कौन सा होता है? Bronchial pneumonia. Lobar pneumonia क्या होता है? फेफड़ों का एक भाग होता है, जो फेफड़े होते हैं उनका एक भाग होता है लोब, फेफड़ों के भाग को एक लोब बोलते हैं। इन्हीं लोब में जो है होता है मवाद भर जाती है, तरल पदार्थ भर जाती है, जिससे सांस लेने में दिक्कत होती है, इसी को लोबार निमोनिया बोलते हैं। और ब्रोंकियल में जो दिक्कत आती है उसको ब्रोंकियल निमोनिया, निमोनिया बोलते हैं। फफूंद फफूंद या फंगस भी निमोनिया का कारण बनते हैं, उसका नाम है क्रिप्टोकोकस न्यूमोसिस्टस जीरोवेसी और कॉक्सीडियोट्स, ये एक फंगल जो निमोनिया होता है उसका एक नाम है। तो ये सारे याद रखिएगा। अब बात चल रही है निमोनिया किसको प्रभावित करता है, तो निमोनिया लंग्स या फेफड़ों को प्रभावित करता है। किसको प्रभावित करता है? फेफड़ों को प्रभावित करता है, याद रखिएगा। जो इसके अलावा जो बैक्टीरियल निमोनिया होता है, ये सबसे आम प्रकार होता है और बैक्टीरियल निमोनिया को गैर चिकित्सीय भाषा में वॉकिंग निमोनिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Walking pneumonia. Walking pneumonia, walking pneumonia किसको बोलते हैं? तो वॉकिंग निमोनिया बोला जाता है जो बैक्टीरिया के कारण जो निमोनिया होता है उसको वॉकिंग निमोनिया बोलते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस प्रकार के निमोनिया को वॉकिंग निमोनिया बोलते हैं, तो बैक्टीरियल जो निमोनिया होता है उसको वॉकिंग निमोनिया बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, मसूड़े से खून का निकलना किस विटामिन की कमी के कारण होता है? ये तो सभी को ही पता है कि विटामिन सी की कमी से क्या होता है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक रोग हो जाता है। विटामिन सी की कमी से क्या होता है? स्कर्वी नामक रोग हो जाता है। और विटामिन सी, इस स्कर्वी रोग में क्या होता है? मसूड़ों से खून आता है। ये तो इतना आपको पता है। अब मैं आपसे पूछूं कि विटामिन सी जो होता है वो क्यों आवश्यक होता है, तो सबसे प्राकृ-, सबसे पहली चीज़ कि ये एक प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट है। क्या है ये? प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट है, हमारे शरीर से ऑक्सीजन को निकलने नहीं देता है। दूसरा बात करें तो ये मोतियाबिंद अगर हमारे आंखों में हो रहा होता है तो उसको भी बढ़ने से रोकता है। आयरन को अवशोषित करने के लिए और आरबीसी को बनाने में भी ये सहायक है। आरबीसी को बनाने में सहायक है और किसके लिए सहायक है? आयरन को अवशोषित करने में। आयरन को अवशोषित करने में भी विटामिन सी का सहारा लिया जाता है, आयरन को अवशोषित करने में। इसके अलावा अगर मैं आपसे पूछूं कि ये जो विटामिन सी है, एक सामान्य पुरुष को प्रतिदिन विटामिन सी कितना चाहिए है? एक सामान्य पुरुष को यदि विटामिन सी की बात की जाए तो कितना चाहिए है? तो एक सामान्य पुरुष को विटामिन सी की बात की जाए तो 80 मिलीग्राम एक सामान्य पुरुष को विटामिन चाहिए है। कितना? 80 मिलीग्राम। एक सामान्य महिला की बात की जाए, एक सामान्य महिला को प्रतिदिन कितना विटामिन सी चाहिए है? पैंसठ मिलीग्राम विटामिन सी एक सामान्य महिला को चाहिए। आपसे पूछूं कि गर्भवती महिला को कितना विटामिन सी चाहिए है, तो सामान्य महिला से 15 मिलीग्राम एक्स्ट्रा, मतलब पैंसठ प्लस पंद्रह इक्वल टू अस्सी, मतलब गर्भवती महिला को सामान्य पुरुष के बराबर विटामिन सी चाहिए होता है। और एक धात्री महिला की अगर बात करें कि धात्री महिला को विटामिन सी कितना चाहिए है, तो जो सामान्य महिला है उससे 50 मिलीग्राम एक्स्ट्रा चाहिए है, मतलब 115 मिलीग्राम चाहिए है धात्री महिला को। तो ये विटामिन सी की मात्रा है जो चाहिए होता है। सामान्य पुरुष को 80 मिलीग्राम, सामान्य महिला को पैंसठ मिलीग्राम, गर्भवती महिला को पैंसठ मिलीग्राम से 15 मिलीग्राम अतिरिक्त, मतलब 80 मिलीग्राम चाहिए गर्भवती महिला को, और धात्री महिला को पैंसठ मिलीग्राम से 50 मिलीग्राम अतिरिक्त चाहिए, मतलब 115 मिलीग्राम, क्योंकि उसको विटामिन सी की आवश्यकता होती है, ज़्यादा आवश्यकता होती है धात्री महिला को। आयरन को, आयरन के लिए भी आवश्यकता होती है, क्योंकि आयरन तभी एब्जॉर्ब होगा शरीर में जब विटामिन सी ज़्यादा होगा।
तो इसलिए ये विटामिन सी का पूरा पूरा है डाटा, इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। विटामिन सी एक प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट है, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा बात अगर छोटे से बच्चे की बात की जाए जो जीरो से छः महीने का बच्चा होता है उसको 20 मिलीग्राम, जीरो से छः माह के बच्चे को 20 मिलीग्राम विटामिन सी की आवश्यकता होती है। इसको एस्कॉर्बिक अम्ल कहते हैं। क्या बोलते हैं? एस्कॉर्बिक अम्ल। इसके अलावा इसको भारतीय कप करौंदा भी बोला जाता है और आंवले को सुपर फ्रूट बोला जाता है, जिसमें विटामिन सी की मात्रा सर्वाधिक होती है। करीब एक आंवले में ही बोलते हैं कि 100 ग्राम आंवले में करीब 600 मिलीग्राम विटामिन सी होता है। 100 ग्राम आंवले में 600 मिलीग्राम विटामिन सी होता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन करने से पहले सारे लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं। लाइक तो एक बनता है, लाइक ज़रूर कर दिया कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर और सब्सक्राइब और कमेंट करा कीजिए। कमेंट के लिए मैं क्वेश्चन दूंगी तो उसका आंसर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा विटामिन डी की कमी से होता है? सबको पता है कि विटामिन डी की कमी से क्या होता है, रिकेट्स होता है। यही एक विटामिन है जिसको हार्मोन भी कहा जाता है। विटामिन डी को क्या कहा जाता है? हार्मोन कहा जाता है। अमरूद जो है विटामिन डी का सर्वश्रेष्ठ फल है, मतलब जिसमें विटामिन डी की अच्छी खासी मात्रा पाई जाती है। विटामिन डी के लिए अगर कोई फल फल लेने की सलाह देंगे तो अमरूद को ही देंगे। इसके अलावा अगर विटामिन डी शरीर में है तो ये कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाता है। यदि हमारे शरीर में विटामिन डी ही नहीं रहेगा तो कैल्शियम का अवशोषण नहीं होगा। विटामिन डी जो होता है हमारे शरीर के लीवर में जमा होता है। यदि किसी को विटामिन डी की कमी हो जाती है तो उसको तनाव हो जाता है, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, उसके अलावा हार्ट पेशेंट होने की संभावना भी बढ़ जाती है। विटामिन डी दो प्रकार के होते हैं। विटामिन डी की बात करें तो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है डी टू और एक होता है डी थ्री। ये डी टू कहाँ से मिलता है? डी टू को हम एर्गो कैल्सीफेरोल बोलते हैं। कौन सा? एर्गो, एर्गो कैल्सीफेरोल बोलते हैं। और डी थ्री को कोलो कैल्सीफेरोल बोलते हैं। डी थ्री को कोलो कैल्सीफेरोल बोलते हैं। जो एग्रो कैल्सीफेरोल है ये हमको पौधों से मिलता है। जो एर्गो कैल्सीफेरोल है या डी टू की बात की जाए तो डी टी डी टू किससे मिलता है? डी टू पौधों से मिलता है। और डी थ्री की बात की जाए तो डी थ्री जंतु से मिलता है। याद रखिएगा डी थ्री जो है वो किससे मिलेगा? जंतु से। और डी टू किससे मिलेगा? पौधों से। पौधों से मीन जितने भी फल फ्रूट होंगे, सब्जियां होंगी, उनसे हमको विटामिन डी टू मिलेगा। और जितने भी जंतु वाले प्रोडक्ट होंगे जैसे कि डेयरी प्रोडक्ट होते हैं, अंडा हुआ, दूध हुआ, इससे हमको डी थ्री मिलेगा। और डी टू डी थ्री दोनों ही हमारे शरीर के लिए आवश्यक होते हैं। और ये अकेला एक ऐसा विटामिन है जो हार्मोन कहलाता है, ये भी आपको याद रखना है। विटामिन डी टू और डी थ्री प्रकार होते हैं। डी टू को एर्गो कैल्सीफेरोल और डी थ्री को कोलो कैल्सीफेरोल बोलते हैं। ये सारे फैक्ट याद रखना।
अगला क्वेश्चन है, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? अभी मैंने आपको बता ही दिया है, स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है। मसूड़ों से इसमें खून आता है। इसके अलावा विटामिन सी और क्या काम करता है? आयरन को एब्जॉर्ब करने का काम करता है, आयरन को अवशोषित करने का काम करता है। इसके अलावा आरबीसी को बनाने में भी ये सहायक होता है, आरबीसी को बनाने में ये सहायक होता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है। इसके अलावा इसको चीनी डेक्स्ट्रो चीनी डेक्सट्रोज भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डी चीनी डेक्सट्रोज कहा जाता है। सामान्य पुरुष में 80 और सामान्य महिला में पैंसठ मिलीग्राम इसकी आवश्यकता होती है। फ्रेंड्स, ये आकांक्षा उन्नीस सौ सत्तावन मेरी इंस्टाग्राम आईडी है। इंस्टाग्राम पे इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चन डाल रही हूँ ना, इतने एडवांस लेवल के MCQ करवा रही हूँ, साथ में आंगनवाड़ी से संबंधित चार्ट डाल रही हूँ, आंगनवाड़ी संबंधित फैक्ट डाल रही हूँ। तो सारे लोग जिन्होंने अभी तक हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया है, जल्दी से वीडियो को पॉज कर दीजिए और इंस्टाग्राम को फॉलो कर लीजिए। वहाँ आपको निःशुल्क आंगनवाड़ी के बहुत आंगनवाड़ी सुपरवाइज़र के लिए बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस चार्ट मिल जाएंगे। आंगनवाड़ी कार्यकर्ता द्वारा जो चार्ट मिलते हैं आंगनवाड़ी कार्यकर्ता को, वो मैंने उस इंस्टाग्राम पर डाले हुए हैं। तो आप मेरी इंस्टाग्राम साइट पर जाइए, फॉलो कीजिए और वहाँ पर पूरे के पूरे वीडियोस देखिए और उन क्वेश्चंस को लगाइए, आपको बहुत अच्छी तैयारी वहाँ पर हो जाएगी, वो भी निःशुल्क। akanksha उन्नीस सौ सत्तावन पर आपको फॉलो करना है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटीन की कमी से होता है? तो क्वाशियोरकर, रतौंधी तो विटामिन ए की कमी से होता है, एक्जिमा कुछ नहीं होता, इनमें से कोई नहीं। तो आंसर क्या हो जाएगा? क्वाशियोरकर। क्वाशियोरकर जो कि प्रोटीन की प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण इसको बोला जाता है, जिसको हम पीईएम बोलते हैं, प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन। तो ये क्वाशियोरकर क्या हो जाता है, इसमें क्या होता है, सूजन आ जाती है व्यक्ति के शरीर में, प्रोटीन की कमी हो जाती है और उस उसके शरीर में सूजन आ जाती है, इसलिए इसको एडेमेटस कुपोषण भी बोलते हैं। क्वाशियोरकर को और क्या बोलते हैं? एडेमेटस कुपोषण भी क्वाशियोरकर को बोला जाता है। क्या बोलते हैं? एडेमेटस कुपोषण बोलते हैं। और इसमें जो इसके इसकी सबसे मेन लक्षण, इसका बच्चे का फेस जो होता है ना बहुत ज़्यादा सूज जाता है, इस कारण इसको मून फेस भी बोला जाता है। क्वासी, देखो दो प्रकार के ऐसे रोग हैं जो प्रोटीन की कमी से होते हैं, एक तो है क्वाशियोरकर और एक है मरास्मस। मरास्मस में बच्चे का फेस जो है ना मंकी फेस कहलाता है, क्योंकि बच्चे की केवल हड्डी हड्डी दिखती है, उसकी स्किन नहीं दिखती, पूरा सूख जाता है वो बच्चा, है ना। किसमें? मरास्मस में। और क्वाशियोरकर में क्या होता है, सूजन आ जाती है तो फूला फूला चेहरा दिखता है। होती दोनों में ही प्रोटीन की कमी है, बस क्वाशियोरकर में क्या हो जाता है, एडीमा हो जाता है, मतलब शरीर में पानी भर जाता है, पानी भरता है, पानी निकल नहीं पाता है, जिसके कारण बच्चे का फेस भी होता है वो तो सूज जाता है, जिसको हम मून फेस बोलते हैं। तो क्वाशियोरकर में मून फेस हो जाता है और मरास्मस में मंकी फेस हो जाता है। क्वाशियोरकर में एडिमा हो जाता है, मरास्मस में एडिमा नहीं होता। एक एक मेरी बहुत अच्छी बात ध्यान रखिए, कुपोषण के लिए कुपोषण का बहुत शानदार तरीके से वीडियो मैंने बताया पूरा डिटेल में, कुपोषण के सारे प्रकार, क्वाशियोरकर, मरास्मस, इसके अलावा वाटरलू का वर्गीकरण हो गया, वेलकम वर्गीकरण हो गया, ये भी मैंने बहुत अच्छे से समझाया है। एक बार आप उस वीडियो को देख लीजिए, आपका कुपोषण वाला कहीं से भी क्वेश्चन आ जाएगा, आप भूलोगे नहीं। उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक, जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो हैं मैंने डाली है, तो आप वहाँ से उस वीडियो को देख सकते हैं, उसको ज़रूर देख लीजिएगा। इससे आपका कुपोषण वाला टॉपिक जो होगा वो कंप्लीट हो जाएगा। अगला है, बच्चों में पाया जाने वाला टिटेनी रोग किसकी कमी से होता है? देखो टिटेनी रोग कैल्शियम की कमी से होता है। कैल्शियम की कमी से क्या होता है? विटामिन डी की कमी हो जाती है, क्योंकि कैल्शियम को शरीर एब्जॉर्ब नहीं कर पाता, जिसके कारण टिटेनी रोग हो जाता है। हड्डियां जो होती हैं एकदम पतली हो जाती हैं, सूख जाती हैं, उसी को टिटेनी या टिटनेस रोग भी बोला जाता है। तो याद रखना किसकी कमी से? कैल्शियम की। एक और बात, विटामिन डी प्रत्येक सामान्य पुरुष और सामान्य महिला को विटामिन डी की कितनी आवश्यकता होती है? तो 600 इंटरनेशनल यूनिट, 600 इंटरनेशनल यूनिट आवश्यकता होती है, चाहे बच्चा हो चाहे बुजुर्ग हो, किसी को भी 600 अंतर्राष्ट्रीय यूनिट आवश्यकता होती है। लेकिन अगर 6 माह का बच्चा है तो उसको 350 इंटरनेशनल यूनिट विटामिन डी की आवश्यकता होती है। विटामिन डी के मैंने प्रकार बताए थे कौन कौन से होते हैं, डी टू और डी थ्री विटामिन डी के प्रकार होते हैं। डी टू पौधों से पाए जाने वाला जो भी प्रोडक्ट होता है उससे हमें मिलता है, और डी थ्री जंतु से जो प्रोडक्ट पाया जाता है उससे हमको मिलता है। अगला है, किस रोग को थ्री डी डिसीज के नाम से जाना जाता है? बेरी बेरी को नहीं जाना, berry berry vitamin B one की कमी से हो जाता है। सूखा रोग को भी नहीं, सूखा सूखा रोग विटामिन डी की कमी से हो जाता है। घेंगा रोग जो होता है विटामिन सॉरी आयोडीन की कमी से हो जाता है। जो पेलेग्रा रोग है, पेलेग्रा रोग को थ्री डी का रोग कहा जाता है, ये विटामिन बी थ्री की कमी से होता है। पेलेग्रा रोग किसकी कमी से हो जाता है? तो जो पेलेग्रा रोग होता है विटामिन बी थ्री की कमी से होता है। एक मिनट रुकिएगा। पेलेग्रा रोग जो है वो किसकी कमी से होता है? पेलेग्रा रोग विटामिन बी थ्री की कमी से होता है। और विटामिन बी थ्री को और क्या कहा जाता है? विटामिन बी थ्री को नियासिन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नियासिन भी बोलते हैं। इसके क्या होता है इसमें? इसमें त्वचा, पाचन, तंत्रिका तंत्र प्रभावित हो जाते हैं और इसी को ही थ्री डी रोग भी कहा जाता है, इसलिए इसको थ्री डी डिसीज लिखा गया है। जो पेलेग्रा होता है वो दो प्रकार से होता है, एक प्राथमिक और द्वितीयक। प्राथमिक में क्या हो जाता है कि हमारे शरीर से नियासिन की कमी हो जाती है। प्राथमिक में क्या होता है? प्राथमिक में प्राथमिक में क्या होता है? नियासिन की कमी हो जाती है। और द्वितीयक में क्या होता है? हमारा शरीर जो है वो नियासिन को अवशोषित नहीं कर पाता, हमारा शरीर जो है वो नियासिन को अवशोषित नहीं कर पाता।
नियासिन को अवशोषित नहीं कर पाता, तो उसको हम बोलते हैं क्या, द्वितीयक पेलेग्रा बोलते हैं। इस प्रकार से पेलेग्रा दो प्रकार के होते हैं। इसमें चमड़ा भी फट जाता है, चमड़ी होती है वो भी फट जाती है, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, आहार में शामिल करके एनीमिया रोग की रोकथाम की जाती है। Calcium, iron, phosphorus, chloride, fluoride एवं क्लोराइड, तो ये दोनों तो नहीं होगा। बात है आयरन एवं विटामिन सी की। हमने अभी ऊपर पढ़ा था कि यदि हम विटामिन सी लेंगे तो ये क्या करेगा, हमको आयरन को अवशोषित करने में मदद करेगा। क्या करेगा, आयरन को अवशोषित करने। अब जब हमारे शरीर में आयरन अच्छे से पहुंच जाएगा तो हमें एनीमिया होगा ही नहीं, क्योंकि एनीमिया तो खून की कमी से होता है, आयरन की कमी से होता है। तो विटामिन सी इसमें क्या करेगा, हेल्प करेगा। तो आयरन और विटामिन सी को अगर हम आहार में शामिल करते हैं तो इससे एनीमिया रोग की रोकथाम हो जाती है। तो उत्तर क्या हो जाएगा इसका, आयरन और विटामिन सी हो जाएगा। अगर आपसे पूछें कि आयरन प्रति प्रतिदिन कितनी आवश्यक होती है, तो एक सामान्य पुरुष को प्रतिदिन 19 मिलीग्राम आयरन की आवश्यकता होती है। सामान्य महिला की बात की जाए तो सामान्य महिला को 27 मिलीग्राम जो है आयरन की आवश्यकता होती है। गर्भवती महिला की बात की जाए तो औसतन 40 मिलीग्राम एक गर्भवती महिला को आवश्यकता होती है। और धात्री महिला की बात की जाए तो 23 मिलीग्राम विटामिन सॉरी आयरन की आवश्यकता होती है। विटामिन सी मैंने आपको बता दिया है, सामान्य पुरुष को कितना चाहिए, 80 मिलीग्राम, महिला को 65 मिलीग्राम, गर्भवती महिला को 80 मिलीग्राम और स्तनपान कराने वाली को 115 मिलीग्राम। वहीं 0 से 6 महीने के बच्चे को 20 मिलीग्राम। ये बात हो रही है पूरी आयरन की। अगला है हाइपर एल्बुमिनिया, ये हाइपो है, हाइपो, इसको हाइपो बोलेंगे। हाइपोकैलेमिया और फैटी लीवर अधिकांशतः रोग से पीड़ित लोगों में देखने को मिलते हैं। इलेक्ट्रोसंतुलन नहीं है, मरास्मस नहीं है, यकृत शोथ नहीं है। इसका आंसर हो जाएगा क्वाशियोरकर। क्या हो जाएगा इसका आंसर, क्वाशियोरकर हो जाएगा। क्या होता है इसमें, ये हाइपो एल्बुमिनिया क्या होता है, इसमें क्या होता है, रक्त एल्बुमिन एक प्रोटीन होता है। एल्बुमिन इसको बोल आपने पढ़ा होगा, एल्बुमिन प्रोटीन जो कहाँ पाया जाता है, ये लीवर में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है, लीवर में पाया जाता है। तो एल्बुमिन एक प्रोटीन है जो लीवर बनाता है और रक्त के प्लाज्मा में पाया जाता है। जब रक्त में इस एल्बुमिन का स्तर कम हो जाता है, एल्बुमिन का स्तर क्या हो जाता है रक्त में, जब रक्त में एल्बुमिन का स्तर कम हो जाता है, मतलब प्रो, ये एल्बुमिन प्रोटीन कम हो जाता है, तो वो स्थिति कौन सी होती है, वो क्वाशियोरकर होती है, जो जिससे शरीर में क्या होता है, पानी भर जाता है, जो कि एडिमा का कारण होता है। हाइपोकैलेमिया क्या होता है, हाइपोकैलेमिया में क्या होता है कि रक्त में पोटेशियम का स्तर कम हो जाता है। हाइपोकैलेमिया क्या होता है, रक्त में पोटेशियम का स्तर क्या हो जाता है, कम हो जाता है, उसको हाइपोकैलेमिया बोलते हैं। और फैटी लीवर क्या होता है, यकृत में बसा जमा हो जाता है। यकृत में अगर बसा जमा हो जाएगा मतलब फैटी लीवर हो जाएगा, तो वो क्या होगा, एकदम बच्चे का पेट एकदम फूला फूला दिखेगा, उसको हम फैटी लीवर बोलते हैं। ये सारे जो लक्षण होते हैं ये किसके होते हैं, ये क्वाशियोरकर के होते हैं। क्वाशियोरकर में बच्चे का फेस कैसा हो जाता है, बच्चे का फेस मून फेस कहलाता है। क्वाशियोरकर में क्या हो जाता है, बच्चे का फेस मून फेस कहलाने लगता है और उसको एडिमा भी हो जाता है। फ्रेंड्स, ये सुपरवाइज़र अगर आपको बनना है और आप सीरियसली तैयारी करना चाह रहे हैं तो हमारे सुपरवाइज़र कॉम्बो से जुड़ जाइए। अगर आपके पास बुकलेट भी नहीं है, बुकलेट भी लेना है तो आप हमारी ये सेवन बुकलेट ले लीजिए। सेवन बुकलेट में आपको एक प्रैक्टिस सेट मिलता है, एक वन लाइनर बुकलेट मिलती है और पांच थ्योरी बुकलेट मिलती हैं। इसका पूरा चार्ज पंद्रह सौ निन्यानवे प्लस कुरियर है। इसके साथ आपको क्या-क्या मिलता है, आप जो हमारा पूरा ऑनलाइन कॉम्बो है जो आप हमारा ऑनलाइन सब्सक्रिप्शन से भी ले सकते हैं। सबसे मेन बात, हमारा जो सिलेक्शन पैकेज है उसमें डेली आप टेस्ट देते हैं, डेली टेस्ट देते हैं, डेली रैंकिंग लगती है, हम ही टॉपिक देते हैं आपको, हम ही तैयार करवाते हैं और हर दिन आपका टेस्ट लेते हैं, जिससे डेली का डेली आपका टॉपिक तैयार होता जाता है। ऑनलाइन तैयारी है, डेली टॉपिक वाइज टेस्ट है, डेली पीडीएफ है, ट्रिक द्वारा आंसर याद। यकीन कीजिए आप कितना भी कुछ याद कर लें एक साथ मिक्स हो जाएगा। अगर आपने कोई भी चीज़ ट्रिक द्वारा या ट्रिक द्वारा आप कोई भी चीज़ याद कर रहे हैं तो वो बहुत जल्दी याद होती है। मैं एक एग्जांपल देती हूँ कि अभी हमारे ग्रुप में किशोर न्याय अधिनियम चल रहा है। किशोर न्याय अधिनियम की जो किशोर न्याय अधिनियम का नया संशोधित रूप है उसकी धारा छः में बताया गया है किशोर न्याय बोर्ड की बैठक, किशोर न्याय बोर्ड की बैठक बताया है। तो मैंने इसको कैसे याद करवाया, छः से याद रखो, छम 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 छम, जो भी बोर्ड की बैठक में आएगा वो छम छम करते आएगा। अब जब भी हमारे जो स्टूडेंट हैं उनको बैठक याद आएगी, वहाँ से उनको धारा छः छम छम याद आ जाएगा और वो वहाँ पे क्लिक कर देंगे, क्योंकि इतने सारे अधिनियम हैं, इतनी सारी धाराएं आप बिना ट्रिक द्वारा करोगे ही नहीं। ऐसे ही बात अगर हम योजनाओं की करें तो 500 प्लस योजना हैं, आदिवासी विभाग की हुई, स्वास्थ्य विभाग की हुई, बाल विकास विभाग की हुई, पंचायत विकास विभाग की हुई, सामाजिक न्याय विभाग की हुई। तो ये सारी योजनाओं की डेट आप कैसे याद रखोगे? इतना सारा, इतना सा दिमाग, इतना सर कैसे, तो ट्रिक द्वारा अगर कर लोगे तो याद हो जाएगा। तो वही काम हम यहाँ पे कर रहे हैं, पूरी डेट को, पूरे फैक्ट को ट्रिक द्वारा याद करवा रहे हैं, तो आपका योजना का झंझट खत्म हो जाएगा। इसके अलावा हम ऑडियो, ऑडियो की आपको सॉरी पीडीएफ देते हैं आपको ट्रिक की। पहले हम पीडीएफ देते हैं आपको बना के पूरा टॉपिक की, उसके बाद हम एक और पीडीएफ देते हैं आपको तैयार ट्रिक की, ट्रिक द्वारा तैयार करवाया जाता है। उसके बाद उन ट्रिक का हम ऑडियो भी सुनाते हैं कि ताकि आप कोई काम कर रहे हैं तो सुनते सुनते ही आप याद कर पाएँ। इस तरह आपकी हज़ारों प्रश्नों की प्रैक्टिस हो जाती है। इस पूरे ऑनलाइन पैकेज में हम एक हज़ार प्लस सीडीपी के MCQ देंगे आपको, इसके अलावा कुछ नहीं करना है। ग्यारह एक, ग्यारह हज़ार एक सुपरवाइज़र क्वेश्चन का प्रश्न बैंक देंगे। एक हज़ार हम ICMR 2020 और 2024 के MCQ कराएंगे, जहां से बाहर कुछ नहीं जाएगा।
तो अगर आप हमारा केवल ये ऑनलाइन पैकेज लेना चाहते हैं, पूरा का पूरा ये ऑनलाइन पैकेज लेना चाहते हैं, तो उसका चार्ज है सात सौ निन्यानवे रुपये। आपको कुछ नहीं करना, हमको व्हाट्सअप करना है, व्हाट्सअप करके बोलना है कि मैम हमें आपका ऑनलाइन पैकेज लेना है। हम तुरंत आपको हमारे तीन ग्रुप सेट कर देंगे, एक पीडीएफ ग्रुप, एक तैयारी ग्रुप है और एक टेस्ट ग्रुप है। डेली रात को दस बजे और दिन में चार बजे टेस्ट होता है। जो लोग दस बजे नहीं दे सकते वो चार बजे भी दे सकते हैं, दे, और जो उनको दोनों टाइम देना है वो दोनों टाइम भी दे सकते हैं। रोज रैंक लगती है एक टॉपिक का। सपोज कीजिए कि आप टाइफाइड पढ़ रहे हैं, हम टाइफाइड के ही आपको सत्तर MCQ बना, टाइफाइड आपको तैयार कराएंगे और फिर उसके सत्तर MCQ बना के दे देंगे, आपको प्रैक्टिस करना है। उसके बाल की खाल निकाल लेंगे, उससे बाहर क्या ही प्रश्न जाएगा। ऐसे ही हम सारे टॉपिक करा रहे हैं, हम सारे स्टूडेंट के साथ बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। तो अगर आप भी सिलेक्ट होना चाहते हैं, आप भी सुपरवाइज़र बनना चाहते हैं, आपने जगह जगह सब्सक्रिप्शन लिया होगा, एक हमारा सब्सक्रिप्शन लेके देख लीजिए। बाकी अगर आपने नोट्स भी नहीं है, आपको कुछ नहीं लिया है, तो आप हमारा नोट्स भी मंगा लीजिए। नोट्स में सेवन बुकलेट आएंगी। ये नोट्स प्लस ऑनलाइन कॉम्बो आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन दिलाने में मदद करेगा। पूरी अधिनियम धाराएं याद होंगी, पूरे ट्रिक याद होंगे, गणित कंप्यूटर भी तर्क शक्ति भी ट्रिक द्वारा करवाया जाएगा। अगर जिनके मैथ्स नहीं बनती हैं वो मैथ्स कर लेंगे। तो या तो आप हमारा ऑनलाइन कॉम्बो ले लीजिए या आप हमारा ये हार्ड कॉपी कॉम्बो ले लीजिए। हार्ड कॉपी कॉम्बो के साथ ऑनलाइन कॉम्बो आपको निःशुल्क ही मिलेगा। और अगर ऑनलाइन लेना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन अकेला भी ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, काली खांसी जो है मुख्यतः किसके द्वारा फैलती है? खांसी के माध्यम से, संक्रमित व्यक्ति की छींक से, मच्छर के काटने से, संदूषित खाद्य पदार्थ से या यौन संक्रमण से। तो जो काली खांसी होती है वो खांसी के माध्यम से फैलती है। काली खांसी का जो बैक्टीरिया होता है वो होता है पर्टूसिस। पर्टूसिस पर्टूसिस बैक्टीरिया के कारण काली खांसी होती है। काली खांसी का जो संक्रमण होता है वो छः से बीस दिन होता है। छः से बीस दिन काली खांसी का संक्रमण होता है। इसकी जो वैक्सीन होती है वो डीपीटी, डिप्थीरिया, पर्टूसिस, टिटनेस, ये तीन ये सहयोग में टीका है, इसके साथ दी जाती है। छठ बच्चे को छठवें सप्ताह, दसवें सप्ताह और चौदहवें सप्ताह में दी जाती है। और डीपीटी वैक्सीन का जो देने का मोड होता है वो आईएम मोड होता है, मतलब इंट्रामस्कुलर मोड द्वारा ये दी जाती है। तो आपको याद रखना, काली खांसी का जो संक्रमण होता है वो छः से बीस दिन होता है। छः से बीस दिन में ये आ, पूरी तरह से संक्रमित होती है। छः से बीस दिन में ये पूरे में फैलती है, ये आपको याद रखना है। इसका संक्रमण काल कितना होता है? छः से बीस दिन होता है। इसके लिए वैक्सीन कौन सी दी जाती है?
इसको बोला जा सॉरी डीपीटी वैक्सीन इसके लिए दी जाती है, जिसमें पी जो होता है वो काली खांसी काली खांसी को डिनोट करता है। इसको काली खांसी को सौ दिन की खांसी भी बोला जाता है और इसको हिंसक खांसी भी बोला जाता है। सौ दिन की खांसी और हिंसक खांसी भी काली खांसी को बोला जाता है और इसको हूप ध्वनि वाली खांसी भी बोला जाता है, क्योंकि इसमें हू हू करके खांसी आती है तो इसलिए इसको हूप ध्वनि वाली खांसी भी बोला जाता है। आपको याद रखना तो ये और इसका संक्रमण काल भी आपको याद रखना है, छः से बीस दिन होता है। ये श्वसन तंत्र पर संक्रमण करती है, श्वसन तंत्र पर अफेक्ट करती है, ये भी आपको याद रखना है। अगला है रोटा वायरस अधिकांशतः बच्चों को प्रभावित करता है। इसका संक्रमण इनमें से किस नैदानिक स्थिति का कारण बनता है? रक्ताल्पता तो नहीं होता, ना विटामिन की कमी होती है, ना दिमागी असंतुलन होता है, क्या होता है? दस्त और उल्टी होती है। ऊपर मैंने आपको इसको पढ़ाया है। रोटा वायरस एक जठरांत यानी पेट और आंतों का संक्रमण है, मतलब गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल संक्रमण है, छोटे बच्चों में होता है। इससे क्या होता है? दस्त और उल्टी होती है। टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? टाइफाइड एक संक्रामक संक्रामक बीमारी है जो कि बैक्टीरिया के कारण होती है। बैक्टीरिया का नाम क्या है? Salmonella typhi. Salmonella typhi bacteria के कारण होती है। ये छोटी आंत पर प्रभाव डालते हैं। मुख्यतः ये किस पे प्रभाव डालते हैं? छोटी आंत पर प्रभाव डालते हैं। इस कभी-कभी इसके कारण एक गुलाबी धब्बे भी पड़ जाते हैं शरीर में और संक्रमित व्यक्ति के मल या पेशाब से होता है। इसके अलावा एक और इसका कारण है जो जनरली पूछा जाता है, दूषित पानी या दूषित भोजन। टाइफाइड और हैजा एक ऐसी चीज़ है जो दूषित पानी और दूषित भोजन से होते हैं, याद रखना। जबकि खसरा जो है वो वायु द्वारा होता है। खसरा किसके द्वारा होता है? वायु द्वारा फैलता है। जबकि टाइफाइड हुआ, हैजा हुए, ये किसके द्वारा फैलते हैं? दूषित पानी और दूषित भोजन द्वारा फैलते हैं, याद रखना है। टाइफाइड की वैक्सीन जो होती है वो आ, मतलब इंट्रामस्कुलर मोड पे दी जाती है। टाइफाइड की वैक्सीन दो प्रकार की होती हैं, एक होती है जीवित वैक्सीन और एक होती है निष्क्रिय वैक्सीन। जो जीवित वैक्सीन होती है वो ओरली दी जाती है। जीवित वैक्सीन कैसी दी जाती है? ओरली दी जाती है। जबकि निष्क्रिय वैक्सीन जो होती है वो इंजेक्शन द्वारा दी जाती है। निष्क्रिय वैक्सीन कैसी होती है? इंजेक्शन द्वारा होती है। जब कभी आप कहीं यात्रा पे जा रहे हो, बच्चे को ले जा रहे हो, तो टाइफाइड की वैक्सीन लगा ली जाती है ताकि कोई दूषित खाद्य पदार्थ से बच्चे को प्रभावित ना पड़े। जीवित जो वैक्सीन है उस छः साल से ज़्यादा उम्र के बच्चों को दी जाती है। इसमें चार कैप्सूल की डोज होती है। जबकि जो निष्क्रिय वैक्सीन होती है वो इंजेक्शन द्वारा दी जाती है। यात्रा में दो सप्ताह में एक खुराक इसकी दे दी जाती है। तो ये पूरा टाइफाइड की वैक्सीन है। टाइफाइड की वैक्सीन को टाइपॉर वैक्सीन भी बोलते हैं, टाइफाइड पॉलीसेकेराइड वैक्सीन भी बोलते हैं, टाइफाइड कंजुगेटेड वैक्सीन भी बोलते हैं। तो ये सारा होता है। इससे कौन सा अंग प्रभावित होता है? आंत होता है, साल्मोनेला टाइफी द्वारा होता है। और इसमें भी वही लगभग छः से बीस दिन इसमें भी समय जो होता है संक्रमण का लग जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
पीलिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है पीलिया में शरीर का? तो सबसे पहले याद रखो कि पीलिया होता क्या है। ये ए, सबसे मेन इफेक्ट जो डालता है वो लीवर पर डालता है, मतलब यकृत पर डालता है। पीलिया में क्या होता है, जैसे कि पीलिया में क्या होता है, रक्त में जो बिलीरुबिन की मात्रा है वो बढ़ जाती है। एक बिलीरुबिन नामक एक पदार्थ होता है, उस बिलीरुबिन मात, की मात्रा जो होती है वो बढ़ जाती है। किसकी? बिलीरुबिन की। ये बिलीरुबिन एक पीले कलर का पदार्थ होता है, मात्रा बिलीरुबिन की बढ़ जाती है। अब मैं आपको बताऊं बिलीरुबिन क्या होता है। हमारे शरीर की लाल रक्त कोशिकाएं हैं, मतलब क्या है, आरबीसी हैं। ये आरबीसी जब टूटती हैं, ये आरबीसी क्या है, जब टूट गई आरबीसी, आरबीसी के टूटने से क्या होता है, एक अपशिष्ट पदार्थ बनता है। आरबीसी के टूटने से एक अपशिष्ट पदार्थ बनता है, ये अपशिष्ट पदार्थ ही बिलीरुबिन कहलाता है। आरबीसी जब टूटती हैं तो आरबीसी के टूटने से क्या होता है, एक अपशिष्ट पदार्थ बनता है। ये अपशिष्ट पदार्थ क्या कहलाता है, बिलीरुबिन कहलाता है। ये क्या कर, अब जब अब जब ये बिलीरुबिन बन गया और बिलीरुबिन बन गया और अब ये लीवर पर पहुंच गया, अब ये लीवर से पाचन तंत्र में नहीं जा पाता। अब पाचन तंत्र में नहीं जाएगा मतलब वो बिलीरुबिन कहाँ हमारे शरीर से बाहर नहीं निकल पाएगा। अब जब नहीं निकल पाएगा तो शरीर में ही बना रहेगा, जिससे लीवर पर भी नुकसान पहुंचाएगा और क्या करेगा, पूरे शरीर को पीला करेगा, त्वचा का पीलापन करेगा। ये अगर ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाती है ये बीमारी तो उसके कारण हेपेटाइटिस ए, हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी का भी कारण ये बन जाते हैं। तो याद रखना, पीलिया लीवर पर सबसे ज़्यादा दबाव पड़ता है लीवर पे, क्योंकि लीवर पे बिलीरुबिन की मात्रा बढ़ जाती है और ये लीवर को नुकसान पहुंचाता है। ठीक है, तो ये सारे फैक्ट याद रखिएगा। अगला है, किस तत्व की कमी के कारण घेंघा रोग हो जाता है? तो घेंघा रोग होता है आयोडीन की कमी से। आयोडीन एक सफ़ेद ठोस पदार्थ होता है। आयोडीन क्या है? एक सफ़ेद ठोस पदार्थ होता है। आयोडीन की मात्रा बात की जाए तो एक सामान्य पुरुष को आयोडीन कितना चाहिए? 150 माइक्रोग्राम एक सामान्य पुरुष को चाहिए। एक सामान्य महिला को कितना चाहिए? एक सामान्य महिला को भी 150 माइक्रोग्राम आयोडीन चाहिए है, है ना। तो सामान्य पुरुष को भी इतना चाहिए और सामान्य महिला को भी इतना चाहिए। अगर आपसे पूछें गर्भवती महिला को कितना चाहिए, तो गर्भवती महिला को सामान्य महिला से सौ मिली सौ माइक्रोग्राम अतिरिक्त चाहिए, मतलब कितना हो जाएगा? 250 माइक्रोग्राम। ये किसका हो जाएगा? ये गर्भवती महिला का हो जाएगा। गर्भवती महिला को कितना चाहिए? 250 माइक्रोग्राम चाहिए है। और बात की जाए अगर लैक्टिंग मदर, मतलब स्तनपान कराने वाली महिला को कितना चाहिए, तो उसको 280 माइक्रोग्राम चाहिए है। मतलब जो सामान्य महिला है उससे 130 माइक्रोग्राम अतिरिक्त आयोडीन चाहिए है। इसी की कमी से घेंघा रोग हो जाता है। वयस्कों में घेंघा रोग हो जाता है और बच्चों में क्रिटिनिज्म नामक रोग हो जाता है, जिससे बौनापन होता है। सर ये बौना, आयोडीन की कमी से बौनापन होता है। ये 2017 के सुपरवाइज़र के एग्जाम में आया था ये क्वेश्चन, तो याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन है, हैजा का क्या कारण है? हैजा जो होता है एक बैक्टीरियल बीमारी है, मतलब ये जीवाणु के कारण होता है। हैजा को नीली मौत भी बोलते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हैजा को कौन सी मौत बोलते हैं? हैजा को नीली मौत बोलते हैं, जबकि काला आजार को काली मौत बोलते हैं। हैजा को क्या बोलते हैं? नीली मौत बोलते हैं। हैजा कौन से जीवाणु के कारण होती है? तो हैजा जो है वो विब्रियो कैलोरी, विब्रियो कैलोरी नामक जीवाणु द्वारा होती है, जो कि एक ग्राम नेगेटिव जीवाणु है। क्या है? जो कि जो कि एक ग्राम नेगेटिव जीवाणु है, उसके कारण ये हो जाती है। इसके अलावा ये जीवाणु कहाँ पनपते हैं? तो दूषित पानी या दूषित भोजन, दूषित पानी या दूषित भोजन से ये प्रभावित होते हैं। और हैजा सबसे ज़्यादा आंत को प्रभावित करता है। किसको प्रभावित करता है? हैजा सबसे ज़्यादा आंत को प्रभावित करता है। ये नीली मौत कहलाता है हैजा, ये भी याद रखना। हैजा क्या कहलाता है? नीली मौत कहलाता है। और इसके उपचार के लिए एरिथ्रोमाइसिन नामक एक एंटीबायोटिक दिया जाता है। क्या दिया जाता है? एरिथ्रोमाइसिन नामक एक एंटीबायोटिक इसके लिए दिया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। अगला है खसरा रोग का कारण क्या है? तो खसरा विषाणु के कारण होता है। इसका नाम क्या है इस विषाणु का? इसका विषाणु का नाम है रोवेला। रोवेला या रोमांतिका विषाणु कहते हैं। जबकि इसको, हाँ, इस, इसको मतलब ये बोलते हैं किस परिवार का है, तो एक मोरबिलो वायरस आता है, उस परिवार में ये आता है। अगर रोवेला ऑप्शन में नहीं हो, मोरबिलो वायरस ऑप्शन में हो तो मोरबिला वायरस ऑप्शन इसका आ जाएगा। तो खसरा एक मोरबिला वायरस जो प्रजाति के विषाणु के कारण होता है। ये एक वायु जनित रोग है, ये भी पूछा जाता है खसरा किसके द्वारा फैलता है? खसरा वायु द्वारा फैलता है, ये वायु जनित रोग है। और तीन से सात दिन तक इसका संक्रमण काल या ऊष्मायन अवधि इसकी तीन से सात दिन तक रहती है। याद रखना। इससे क्या होता है, शरीर में क्या होता है, एक चिट्टे टाइप उठ जाते हैं शरीर में। ये सफ़ेद और नीले चिट्टे होते हैं, इसको हम कॉप्लिक स्पॉट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? हम कॉप्लिक स्पॉट भी बोलते हैं। जो नीले सफ़ेद जो धब्बे उठ जाते हैं उसको कॉप्लिक स्पॉट बोलते हैं, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा खसरे की खसरे की वैक्सीन दी जाती है एमआर या एमएमआर के रूप में। तो सबसे पहली जो वैक्सीन दी जाती है वो नौ माह में दी जाती है। नौ माह में विटामिन ए के साथ इसकी वैक्सीन दी जाती है। किसके साथ? विटामिन ए के साथ। किस मोड द्वारा खसरे की वैक्सीन दी जाती है? तो एससी मोड या सबक्यूटेनस मोड द्वारा दी जाती है। इसकी मात्रा कितनी रहती है? ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल मात्रा रहती है खसरे की वैक्सीन की। मैंने टीकाकरण के भी अभी कुछ ही दिन पहले टीकाकरण के बहुत शानदार करीब सत्तर क्वेश्चन करवाए हैं, उसमें आपके पूरे टीकाकरण के क्वेश्चन कवर रहेंगे। नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर देख लीजिएगा, उससे आपका पूरा टीकाकरण वाला टॉपिक जो होगा वो क्लियर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, कैंसर के उपचार में किसका प्रयोग किया जाता है? सभी लोग बता देंगे कि कीमोथेरेपी का उपयोग किया जाता है। इस ये क्या होता है, इसमें इसको रसो चिकित्सा भी बोलते हैं। कीमो का मतलब ही होता है रसो चिकित्सा, मतलब रसायन द्वारा चिकित्सा, मतलब किसके द्वारा चिकित्सा, रसायन द्वारा जो चिकित्सा होती है वो इसको इसको बोला जाता है। इसमें क्या कीमोथेरेपी क्या होती है, कैंसर कोशिकाओं को नष्ट करने वाली दवा जो होती है वो नसों में डाली जाती है। कैंसर कोशिका को नष्ट करने वाली दवा जो होती है वो नसों में डाली जाती है। कैंसर कोशिका नष्ट करने वाली जो दवा है वो कहाँ डाली जाती है, इसमें डाली जाती है। इसके अलावा इस इसमें जो दवा दी जाती है उस दवा का नाम क्या है, वो दवा का नाम भी याद रख लो, साइटोटॉक्सिक। साइटोटॉक्सिक दवा इसके अंतर्गत दी जाती है। कौन सी साइटोटॉक्सिक दवा इसमें दी जाती है, तो ये याद रखिएगा सारे फैक्ट। अनियंत्रित कोशिकाएं जो होती हैं जो कैंसर का कारण बनती हैं, जिसमें दर्द नहीं होता है, और आजकल इसका इलाज संभव है कीमोथेरेपी द्वारा। तो ये इलाज वाली चीज़ है, तो ये सारे फैक्ट इसके याद रखिएगा। साइटोटॉक्सिक दवा दी जाती है, रसो चिकित्सक कीमोथेरेपी को बोला जाता है। कैंसर कोशिका को नष्ट करने वाली जो दवाएं होती हैं वो नसों के माध्यम से दी जाती है। किस तत्व का संबंध दांत की विकृति से है? देखो फ्लोरीन, फ्लोरीन का संबंध दांत की विकृति से है। यदि हमारे हम मुंह में, शरीर में फ्लोरीन की कमी हो जाती है तो दांत क्षरण हो जाता है। क्या होता है, फ्लोरीन की कमी होती है तो क्या होता है, दांत का क्षरण हो जाता है। ये फ्लोरीन की कमी से ऑस्टियोपोरोसिस भी होता है। फ्लोरीन की कमी से और क्या हो जाता है, ऑस्टियोपोरोसिस भी हो जाता है, मतलब हड्डियों हड्डियों में कमजोरी आ जाती है, दांतों में सड़न हो जाती है। अगर फ्लोरीन कम हो जाएगा तो दांतों में कैरियोजेनिक बैक्टीरिया आ जाएगा। कौन सा आ जाएगा, कैरियोजेनिक बैक्टीरिया आ जाएगा, बैक्टीरिया आ जाएगा, जिसके कारण दांतों में क्या हो जाएगी, सड़न पैदा हो जाएगी दांतों में। तो याद रखिएगा फ्लोरीन की कमी से क्या होता है, दांतों का क्षरण होता है और ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है। अगला है किसकी कमी से रिकेट्स होता है, विटामिन डी की कमी से रिकेट्स होता है। इसमें इसको इसको और क्या बोलते हैं, इसको ऑस्टियोपोरोसिस भी बोलते हैं या ऑस्टियोमलेशिया भी बोलते हैं। विटामिन डी कितना चाहिए होता है एक सामान्य पुरुष, सामान्य महिला, गर्भवती महिला को 600 इंटरनेशनल यूनिट चाहिए होता है। डी टू और डी थ्री इसका एक प्रकार होता है। कौन सा स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी है? सबसे ज़्यादा जो स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी है वो आंवला है। एक आंवला एक आंवला बराबर बीस संतरे होते हैं। एक आंवले से करीब मतलब सौ ग्राम आंवले से, मानो सौ ग्राम आंवले का पूछ लिया जाता है, सौ ग्राम आंवले से करीब छः सौ मिलीग्राम, सौ ग्राम आंवले से करीब छः सौ मिलीग्राम विटामिन सी प्राप्त होता है। ये भी आपको याद रखना है। इससे यहाँ मसूड़ों से खून आता है। किसकी कमी से एनीमिया होता है? आयरन की कमी से एनीमिया होता है। किसकी कमी से? आयरन की कमी से एनीमिया होता है। और एक पुरुषों में एनीमिया मतलब आयरन होता है जो कि हीमोग्लोबिन से नापा जाता है, हीम जो कि एक वर्णक होता है और ग्लोबिन जो कि एक प्रोटीन होता है, उससे में वो उससे ही हमारे शरीर में आयरन बनता है। पुरुषों में हीमोग्लोबिन का स्तर कितना होता है? तेरह दशमलव पाँच से सत्रह दशमलव पाँच ग्राम पर डेसीलीटर होता है। और महिला में बात की जाए तो बारह से पंद्रह दशमलव पाँच ग्राम पर डेसीलीटर होता है। पुरुषों में कितना होता है? साढ़े तेरह से साढ़े सत्रह की रेंज होती है। साढ़े तेरह कम माना जाता है और साढ़े सत्रह अच्छा माना जाता है। जबकि महिलाओं में कितनी होती है? बारह से साढ़े पंद्रह ग्राम प्रति डेसीलीटर होता है, याद रखिएगा। किस कमी के कारण बच्चों में अस्थियाँ मुड़ जाती हैं? विटामिन डी की कमी अगर हो जाती है तो उसमें अस्थियाँ क्या होती हैं? मुड़ जाती हैं। काली मौत या ब्लैक डेथ किसे कहते हैं? प्लेग को बोलते हैं। प्लेग से अगर मौत होती है तो उसे काली डेथ कहते हैं। ये बैक्टीरिया के कारण होती है। काली मौत किसके कारण होती है? बैक्टीरिया के कारण होती है, जिसको प्लेग नामक बीमारी बोलते हैं। बैक्टीरिया का नाम क्या है? Yersinia, Yersinia pestis, Yersinia pestis, Yersinia pestis नामक एक बैक्टीरिया होता है जिसके कारण ये हो जाती है। क्या नाम होता है इसका? एस्टीरिया पेस्टिस नामक एक बीमारी हो, बैक्टीरिया होता है जिसके कारण प्लेग हो जाता है। ये किसके द्वारा, ये बैक्टीरिया किससे मनुष्य में पहुंचता है? पिस्सुओं हो, चूहे हुए, इसके माध्यम से फैलता है। इसको <coughs> इसको बुबोनिक प्लेग भी बोलते हैं। कौन सा प्लेग? इसको बुबोनिक प्लेग भी बोलते हैं। ये भी आपको याद रखना है। अगला है, कौन सा इनमें से कवकीय रोग है जो कि कवक के द्वारा होता है? कौन सा इनमें से कवकीय रोग है? दाद, चेचक, कैंसर। देखो चेचक तो नहीं है, चेचक तो वायरस के कारण होता है, कैंसर भी नहीं होता, कोशिकाओं में अनियंत्रित कोशिका विभाजन से होता है। जो दाद है, दाद को हम कवकीय या फंगल डिसीज भी बोलते हैं। इस फंगल डिसीज का नाम क्या है? Tinea, tinea capitis. Tinea capitis के कारण ये दाद हो जाती है। और ये इससे त्वचा पे क्या होते हैं? फफोले पड़ जाते हैं, खुजली चलती है, ये सारे कारण हो जाते हैं किसमें? दाद में। तो दाद एक कवकीय रोग है, याद रखना। इसको टिनिया कैपिटिस, डर्मेटोफाइटोसिस हो जाता है, डर्मेटोफाइटोसिस जिसको बोलते हैं।
अगला है, निम्न में कौन सा जल जनित रोग है? चेचक तो वायरस के कारण होता है, मलेरिया प्रोटोजोआ के कारण होता है, हैजा जो है वो जल जनित रोग है। कौन सा हैजा है? तपेदिक जो होता है वो बैक्टीरिया के कारण होता है और मलेरिया जो है वो प्रोटोजोआ के कारण होता है और चेचक वेरिसेला ज़ोस्टर वायरस के कारण होता है। तो उसका कारण क्या हो जाएगा? विब्रियो कोलेरा नामक एक जीवाणु होता है जो कि किस में पाया जाता है? दूषित जल में पाया जाता है। <clears throat> अगला है, डेंगू बुखार के कारण मानव शरीर में किसकी कमी हो जाती है? डेंगू जो बुखार होता है वो एडीज़ मच्छर के कारण होता है। डेंगू बुखार किसके कारण होता है? एडीज़ मच्छर के कारण डेंगू बुखार होता है। इससे शरीर में ब्लड प्लेटलेट की कमी हो जाती है। इस मच्छर को टाइगर मच्छर भी बोलते हैं और एल एडीज़ एल्वोपिक्टस भी बोलते हैं। एडीज़ मच्छर की प्रजाति के कारण डेंगू बुखार होता है, आपको इसको याद रखना है। और इसको पैर तोड़ बुखार भी बोला जाता है, ये भी आपको याद रखना है। और इसमें ब्लड प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। फ्रेंड्स, ये है हमारी पूरी बुकलेट, जो सेवन बुकलेट हैं जिनके बारे में मैंने आपको ऊपर बताया था। ये ऑफलाइन आप ऑर्डर कर सकते हैं, इस नंबर पर आपको मुझे व्हाट्सअप करना है। ये पूरी सेवन बुकलेट आप मंगा सकते हैं। चार्ज है पंद्रह सौ निन्यानवे प्लस कोरियर है। जितना जल्दी मंगाएंगे उतने जल्दी आपकी तैयारी स्टार्ट होगी। इनके साथ आपको ऑनलाइन ग्रुप मिल जाएगा जहां आपकी तैयारी स्टार्ट हो जाएगी। आप डेली टेस्ट देना स्टार्ट कर देंगे, डेली का आपका टॉपिक पक्का होता जाएगा। देखो, अ, समय बहुत कम है, कभी भी नोटिफिकेशन आ सकता है। रे-, रेगुलर अपना टारगेट बनाना चाहते हैं, रेगुलर टेस्ट देना चाहते हैं तो हमारे ग्रुप से ज़रूर जुड़ जाइएगा। आपको सबसे पहले मुझे एक कमेंट करके आंसर देना है, विटामिन बी की खोज किसने की थी? विटामिन बी की खोज किसने दी, किसकी, किसने की थी? अगर इसका आंसर नहीं पता है तो गूगल जाइए, गूगल पे जाइए, गूगल पे सर्च कीजिए और बताइए। विटामिन की खोज तो फंक ने की थी, विटामिन बी की खोज किसने की थी ये आपको मुझे कमेंट करके बताना है। सारे लोग कमेंट करके बताइएगा। और क्वेश्चन है ये, सारे लोग कमेंट कीजिएगा जिनको मेरी वीडियोस पसंद आती है, लाइक भी कीजिएगा और अपने ग्रुप में शेयर भी कीजिएगा। वेरी वेरी किस विटामिन की कमी से होता है? Very very vitamin B one की कमी से होता है। इसको थायमीन भी बोला जाता है। इस केला, आलू, अखरोट, मटर में ये पाया जाता है। और डेली इसकी मात्रा की बात की जाए तो दो दशमलव एक मिलीग्राम इसकी मात्रा प्रतिदिन आवश्यक है। कितनी? दो दशमलव एक मिलीग्राम मात्रा इसकी प्रतिदिन आवश्यक है, याद रखिएगा। अगला है, इनमें से कौन सी बीमारी वंशानुगत होती है? स्कर्वी तो नहीं है, ना दूरदृष्टि दोष है। कलर ब्लाइंडनेस जिसको हम वर्णांधता बोलते हैं, ये एक आनुवंशिक बीमारी है। कौन सी? कलर ब्लाइंडनेस, ये आनुवंशिक बीमारी। इसमें व्यक्ति जो है वो हरे और लाल रंग में विभेद नहीं कर पाता, उसको हरा और लाल रंग समझ में नहीं आता, उनमें अंतर नहीं कर पाता है। वैसे तो वर्णांधता के कई प्रकार होते हैं, और ये वर्णांधता आँखों की किस कोशिकाओं में होती है? तो आँखों में एक शंकु कोशिकाएं पाई जाती हैं। कौन सी? शंकु कोशिकाएं, उनके कारण ये होती हैं। आँखों की शंकु कोशिकाओं के कारण कलर ब्लाइंडनेस होती है, याद रखना। किसके कारण? आँखों की शंकु कोशिकाओं के कारण, या कोन सेल्स भी इसको बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, कालाजार रोग का रोगाणु निम्न में से कौन सा है? कालाजार किसके कारण होता है? देखो कालाजार एक लिशमेनिया परजीवी होता है, लिस्मेनिया परजीवी होता है, जिसके कारण कालाजार जो है रोग हो जाता है। इस ये इसको हम बालू मक्खी, ये लिशमेनिया परजीवी कहाँ से आता है? ये बालू मक्खी के कारण भी आता है, बालू मक्खी के कारण आता है, याद रखिएगा। इसका लक्ष्य रखा था 2023 तक उन्मूलन करने का लक्ष्य रखा था, जिसे भारत ने प्राप्त कर लिया है। 2023 तक उन्मूलन का इसका लक्ष्य रखा था और 2030 तक डब डब्ल्यू एच ओ ने रखा है। 2030 तक किसने रखा है? डब्ल्यू एच ओ ने इसका लक्ष्य रखा है। किसके कारण हो जाता है ये? ये एक लिस्मेनिया परजीवी है, इसको प्रोटोजोआ परजीवी भी बोलते हैं। कौन सा? प्रोटोजोआ परजीवी, इस लिस्मानिया परजीवी को बोला जाता है, या बालू मक्खी भी इसको भी बोला जाता है। और इसको कालाजार को दमदम बुखार भी बोलते हैं। कौन सा? दमदम बुखार। कालाजार को दमदम, ये क्वेश्चन आया है कई बार कि दमदम बुखार किसको बोला जाता है, तो कालाजार को बोला जाता है। इसके अलावा काला बुखार भी इसको बोला जाता है। काली मृत्यु प्लेग से होती है और काला बुखार किसको बोलते हैं? कालाजार से। कालाजार से जो बुखार होता है उसको काला बुखार बोलते हैं। अगला है, किस रोग का वाहक घरेलू मक्खी नहीं है? पीत ज्वर का मक्खी नहीं होता, बाकी इनका होता है, क्योंकि पीत टाइफाइड और हैजा जो होती है वो दूषित जल और दूषित भोजन से होती है, तो इनका कारण घरेलू मक्खी है। बाकी पीत पीला ज्वर जिसको हम पीलिया बोलते हैं, और ये किसके कारण होता है? पीलिया जो होता है शरीर में बिलीरुबिन की मात्रा बढ़ जाती है, जिसके कारण पीलिया होता है। अगला है, निम्नलिखित से कौन सा रोग जीवाणुओं के द्वारा नहीं होता? देखो ट्यूबरकुलोसिस तो होता है, ट्यूबरकुलोसिस नामक बैक्टीरिया के कारण ही होता है। छोटी माता जो होती है वो वायरस के कारण होती है, वेरिसोला जोस्टर वायरस के कारण छोटी माता होती है। किसके कारण? वेरिसेला जोस्टर वायरस होता है, उसके कारण छोटी माता होती है। प्लेग जो होता है वो भी प्लेग भी जीवाणु द्वारा होने वाली बीमारी है।
और हैजा भी जीवाणु द्वारा होने वाली बीमारी जो कि विब्रियो कॉलेरा जीवाणुओं के द्वारा होती है। विब्रियो कॉलेरा जीवाणु के कारण हैजा होता है, ये भी। और एर्सिनिया पेस्टिस बैक्टीरिया, प्लेग जो होता है वो पेस्टिस बैक्टीरिया के कारण होता है। तो ये सारे बैक्टीरिया के कारण होते हैं। केवल छोटी माता जो है, छोटी माता एक ऐसा है जो कि वायरस के कारण होता है, जिसका उन्मूलन हो गया है। 1980 से पूरे विश्व से ही चेचक माता को उन्मूलित कर दिया है या छोटी माता को उन्मूलन कर दिया है। किसके कारण एथलीट फुट नामक बीमारी होती है? एथलीट फुट नामक बीमारी फंगस या फफूंद से होती है, फंगस या फफूंद से होती है। इसका जो, इसको जो इफेक्ट करता है वो है टीनिया पैडिस। टीनिया पैडिस नामक एक फंगस होता है जो इसको इफेक्ट करता है, त्वचा में संक्रमण पैदा कर देता है। इसको फुट इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये पैर और उंगली के बीच शुरू होता है, खुजली देता है, व्यक्ति के पैर में से बदबू आने लगती है, उससे ये रोग होता है। अगला है बच्चों में क्रिटिनिज्म रोग किसकी कमी से होता है? मैंने अभी बताया था कि जो घेंघा होता है वो आयोडीन की कमी से वयस्कों में होता है और जो बच्चों में क्रिटिनिज्म रोग होता है वो भी आयोडीन की कमी से होता है। कितना आयोडीन चाहिए? 150 माइक्रोग्राम आयोडीन चाहिए और 50 से 70 माइक्रोग्राम बच्चों में चाहिए होता है। अगला है खुजली का रोग स्कैबीज किसके कारण होता है? खुजली का जो स्कैबीज रोग होता है वो एक कीट के कारण होने वाला रोग होता है। कीट जो होते हैं उनके कारण स्कैबीज होता है। इसमें क्या होता है तो जो कीट होते हैं वो त्वचा में सुरंग बना लेते हैं। क्या करते हैं कीट, क्या करते हैं कीट जो होते हैं वो त्वचा में एक सुरंग बना लेते हैं और उस सुरंग छेद टाइप बना लेते हैं, जिसके कारण एक धागे जैसे निशान जगह जगह पड़ जाते हैं, धागे जैसे निशान पड़ जाते हैं। और ये स्कैबीज इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये स्कैबीज नामक कीट के कारण होते हैं। एक सारकोप्टस स्कैबीज नामक एक कीट आता है, उसके कारण ये हो जाते हैं, जिससे खुजली भी होती है। तो ये स्कैबीज किससे होता है? कवक द्वारा होते हैं या इसको कीट भी बोलते हैं। हैजा, टाइफाइड, पीलिया तथा अतिसार किसके द्वारा फैलते हैं? हमने अभी मैंने आपको पढ़ाया कि जो हैजा होता है, ये टाइफाइड होता है, ये पीलिया हुए, ये दस्त हुए, ये दूषित जल द्वारा फैलते हैं, दूषित जल, दूषित भोजन द्वारा ये फैलते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? दूषित जल द्वारा। अगला है विटामिन ए की कमी से रोग। देखो जीरोप्थैलेमिया तो आपको पता है, इसमें क्या होता है, आंखें जो होती हैं वो शुष्क हो जाती हैं। इसके अलावा रतौंधी भी आपने पढ़ा है, इसमें क्या होता है, रात को दिखाई नहीं देता। इसी तरह फाइनोडर्मा भी आंखों से संबंधित ही बीमारी है जो कि विटामिन ए की कमी से हो जाती है। फाइनोडर्मा।
और सब तो आपको याद है, लेकिन बस आपको फाइनोडर्मिया ही याद नहीं होगा, तो याद रखना फाइनोडर्मा किससे होती है, विटामिन ए की कमी से हो जाती है। अगला है हेपेटाइटिस रोग मनुष्य के किस अंग को प्रभावित करता है? हेपेटाइटिस यकृत को प्रभावित करता है। हेपेटाइटिस में क्या होता है? यकृत को प्रभावित करता है। यकृत में सूजन आ जाती है और खाना जो होता है पचता नहीं है, और ये एक वायरल डिसीज होती है, वायरस द्वारा ये होता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी वायरस में होने वाली संक्रामक बीमारी नहीं है? खसरा वायरस से होता है, एड्स भी वायरस से होता है, एचआईवी वायरस से होता है, खसरा रुबेला वायरस के कारण होता है, पोलियो पोलियोमाइलाइटिस वायरस के कारण होता है। टिटनेस एक ऐसी बीमारी है जो किसके कारण होती है? बैक्टीरिया के कारण होती है। बैक्टीरिया का नाम है क्लॉस्ट्रीडियम टिटेनी, इस बैक्टीरिया के कारण ये होती है। सारे लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और आज हम, आज नहीं कल 25 अक्टूबर को हमारा जो टेस्ट ग्रुप है उसमें 200 आदिवासी योजनाओं का मैराथन टेस्ट है। 200 आदिवासी योजनाओं का, महिला बाल विकास योजनाओं का मैं ले चुकी हूँ। अब 25 अक्टूबर को 200 आदिवासी योजनाओं का टेस्ट है, मतलब कल सारे लोग टेस्ट देंगे। हमारी जो लड़कियाँ हैं, जो स्टूडेंट हैं, वो बहुत अच्छे से तैयारी, उनका टॉपिक तैयार पे तैयार होते जाए, क्योंकि हर टॉपिक को जितने वस्तुनिष्ठ बन सकते हैं हम निचोड़ के पूछ लेते हैं, जिससे उनके पूरे के पूरे टॉपिक तैयार होके उससे जितने MCQ बन सकते हैं। करीब किशोर न्याय अधिनियम से ही हमने करीब 400 से 500 MCQ निकाले हैं। ऐसे ही उससे बाहर क्या ही क्वेश्चन जाएगा, तो बार बार रिवीजन कर करके हमारी लड़कियां बहुत एकदम परिपक्व हो रही हैं उस टॉपिक को लेकर। अगर आप भी अभी भी समय है आप जुड़ जाइए, हमारा रिवीजन चलता रहता है, आपकी तैयारी होती रहेगी। बहुत सारे टॉपिक हैं जो स्टार्ट होने हैं, तो आप लोग पहले ही जुड़ जाएंगे तो आपको टॉपिक में स्टार्टिंग से ही देने मौका मिल जाएगा। कौन सा विटामिन विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से उत्पन्न मेगाब्लास्टिक एनीमिया को ठीक कर देता है? तो मेगाब्लास्टिक एनीमिया को ठीक करता है फॉलिक हम जिसको बोलते हैं हम विटामिन बी नाइन। क्या बोलते हैं? विटामिन बी नाइन बोलते हैं। विटामिन नो बी नाइन की बात की जाए तो विटामिन बी नाइन फॉलिक अम्ल एक बहुत आवश्यक पोषक तत्व है, एक बहुत आवश्यक विटामिन है। इसकी सामान्य पुरुष को आवश्यकता डेली होती है 300 माइक्रोग्राम, 300 माइक्रोग्राम आवश्यक होती है। एक साधारण महिला को 220 माइक्रोग्राम होती है। वहीं बात की जाए अगर प्रेग्नेंट वुमेन की तो उसको 570 माइक्रोग्राम आवश्यक होती है, और लैक्टिंग मदर की बात की जाए तो 330 माइक्रोग्राम आवश्यक होती है विटामिन बी नाइन। ये आपको याद रखना है। ये फॉलिक अम्ल वाला बहुत ज़्यादा पूछा जाए क्योंकि आंगनवाड़ी में इसकी टैबलेट आयरन फॉलिक एसिड की दी जाती हैं, तो यहाँ से प्रश्न पूछ सकते हैं। अगला है मलेरिया किसको प्रभावित करता है? मलेरिया प्लीहा को प्लीहा को प्रभावित करता है और ये प्रोटोजोआ द्वारा होने वाली बीमारी है। मादा एनाफिलीज मच्छर के द्वारा ये हो जाता है।
अगला है, कौन सा एक मच्छर का रोग नहीं है? फाइलोरियसिस, डेंगू ज्वर, नींद की बीमारी या मलेरिया, इनमें से कौन सा ऐसा रोग है जो कि मच्छर के द्वारा नहीं होता? तो फाइलेरियासिस भी होता है, डेंगू ज्वर भी होता है, मलेरिया भी हो जाती है, लेकिन नींद की बीमारी मच्छर द्वारा होने वाला रोग नहीं है। कपट वक्ष या पिजन चेस्ट, पिजन चेस्ट में क्या होता है कि जो छाती होती है ना एकदम पिजन जैसी दिखने लगती है, और उसमें क्या होता है कि पसली और छाती की हड्डी, पसली और जो छाती होती है उसके बीच की हड्डी जो होती है ना वो एकदम सूज सी जाती है, तो जिसके कारण छाती जो होती है ना एकदम पिजन जैसी दिखने लगती है, छाती के बीच का भाग निकल आता है, जिसको हम कबूतरी छाती भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? कबूतरी छाती भी बोलते हैं। और ये रिकेट्स के कारण हो जाता है। किसके कारण? मैं बता दूँ आपको कैसी छाती हो जाती है। देखिए फ्रेंड्स, ये छाती देख रहे हैं आप, ये बीच की पसली निकल जाती है, इस प्रकार की छाती हो जाती है, पिजन टाइप छाती हो जाती है, इसलिए इसको हम बोलते हैं पिजन पिजन चेस्ट। ये किसकी कमी से होती है? ये किसकी विटामिन डी की कमी से होती है, क्योंकि इसमें क्या हो जाता है, इसमें रिकट्स हो जाता है, जिसके कारण ये छाती देखो आपको ऐसी ऐसी टाइप की दिखेगी, इसे पिजन चेस्ट इसको बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वेरी वेरी किस विटामिन से? वेरी वेरी थायमिन के कारण हो जाता है। टोकोफेरॉल की कमी से पुरुष और महिलाओं में बांझपन आता है। टोकोफेरॉल के लिए क्या है? टोकोफेरॉल विटामिन ई की कमी से होता है और विटामिन ई को टोकोफेरॉल बोलते हैं। और इससे अगर ये किसी भी महिला पुरुष में इसकी कमी हो जाती है तो ये बांझपन को बढ़ावा देता है, इसके कारण फर्टिलिटी जो क्षमता होती है वो कमज़ोर हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा मच्छरों द्वारा नहीं फैलता है? फाइलेरिया, जिसको हाथी पांव बोलते हैं, फाइलेरिया उन्मूलन के लिए 1955 से एक कार्यक्रम भी चलाया जा रहा है। तो फाइलेरिया भी होता है मच्छरों द्वारा, जापानी इंसेफ्लाइटिस भी होता है, मलेरिया भी होता है, काला जार नहीं होता, काला जार लिस्मेनिया परजीवी के कारण होता है, काला जार इसका आंसर आ जाएगा। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो चेचक का टीका एक पहला टीका है और चेचक का चेचक का टीका एक ऐसा टीका है जिसने 1980 में पूरी तरह से विश्व से चेचक को पूरी तरह से उन्मूलित कर दिया है। चेचक ने 1977-78 में ये भारत से उन्मूलित हो गया है और 1980 में ये पूरे विश्व से उन्मूलित हो गया है। चेचक किसके द्वारा होता है? वेरीसेला जोस्टर वायरस के कारण चेचक जो होता है रोग हो जाता है, जिसमें छोटे-छोटे दाने शरीर पर निकल आते हैं। पर्दा घूंघट की उपलब्धता के कारण कौन सी किसकी उपलब्धता घटाती है पर्दा प्रथा? तो विटामिन डी नहीं मिलेगा सूरज की रोशनी के कारण, तो इसकी उपलब्धता घटाती है। ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट्स ORS घोल चिकित्सा का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो जो ओरल रिहाइड्रेशन जो घोल होता है जब लूज मोशन हो जाते हैं तो उसके लिए किया जाता है। इसका आंसर दस्त होगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? दस्त हो जाएगा।
अगला है बीसीजी का टीका किस रोग से बचाव के, बीसीजी का टीका तपेदिक से बचाव के लिए दिया जाता है। बीसीजी का टीका क्यों दिया जाता है? तपेदिक से बचाव के लिए दिया जाता है। और ये जन्म के 24 घंटे के अंदर दे दिया जाता है। कितने के घंटे के अंदर? जन्म के 24 घंटे के अंदर अंदर दे दिया जाता है, आपको याद रखना है। और ये इंट्राडर्मल दिया जाता है, इंट्राडर्मल अंतः त्वचा के अंदर ये दिया जाता है। जन्म के 24 घंटे के अंदर इसको दिया जाता है। 24 घंटे के अंदर इसकी जो मात्रा होती है वो दी जाती है 0.05 एम एल इसकी मात्रा दी जाती है। और यदि उसको बाद में देते हैं, मतलब बारह महीने के अंदर अंदर देते हैं तो इसकी मात्रा zero point M one M L दी जाती है। मैरास्मस नामक रोग किसकी कमी से होता है? मरास्मस रोग प्रोटीन की कमी से होता है, इसको प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण बोलते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें पूरा शरीर सूख जाता है, इसको सूखा रोग भी बोला जाता है। इसमें इसको बच्चे का फेस जो होता है, इसकी सबसे मेन जो इसको नाम से जाना जाता है वो है मंकी फेस। इसमें बच्चे का फेस जो होता है वो कैसा हो जाता है, मंकी जैसा हो जाता है, तो मंकी फेस इसको कहा जाता है। बच्चों को विटामिन डी, कैल्शियम और फास्फोरस देने से किसकी रोकथाम हो सकती है? ऑस्टियोमलेशिया, रिकेट्स, पेलाग्रा किसकी हो सकती है? तो रिकेट्स की रोकथाम होती है यदि बच्चों में कैल्शियम और फास्फोरस देते, क्योंकि कैल्शियम और फास्फोरस ऐसे हैं जो कि विटामिन डी को बनाने में मदद करते हैं, हड्डियों को बनाने में मदद करते हैं। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। आशा है आपको पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Okay friends, thank you.